हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Govind Arkhvanshi। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको बना के दिखाने वाले हैं एक स्नैक यानी कि सांप, जिसे देखने में दोस्तों आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा और आपको बनाने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। और ये एक यूनिक चीज़ है और काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ भी है। आप इसे बच्चों को दे सकते हैं खेलने के लिए और आप भी इसे थोड़ा सा एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि ये किस तरह से हमने बनाया है और आप भी इसे आसानी से घर पर किस तरह से बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो फ्रेंड चलिए अब बनाते हैं अपने सांप को। और यहाँ पे हमने जो सांप बनाया है उसके जो नीचे पहिए लगे होंगे तो वो हमने सीमेंट के बनाए हैं। तो यहाँ पे हमने वाइट सीमेंट का इस्तेमाल किया है। उसमें थोड़ा सा हम पानी डालेंगे और इसमें ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे, क्योंकि अगर ज़्यादा हम पानी ऐड कर देंगे तो ये हमारी सीमेंट ज़्यादा गीली हो जाएगी, तो उससे जो हम पहिए बनाएंगे वो सही नहीं बनेंगे। तो थोड़ा आपको इस तरह से कुछ टाइट ही रखना होगा। और ये जो सांप चलेगा वो इसी से चलेगा, क्योंकि इसमें ये जो सांप में हम जो सिस्टम बनाने वाले हैं वो चाबी का सिस्टम बनाएंगे, जिससे कि एक बार चाबी भरेंगे और ये सांप चलने लगेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने सीमेंट कुछ इस तरह से गूँथ ली हुई है और सीमेंट को हम किसी दूसरी भी चीज़ पे इस तरह से रख लेंगे। कोई भी आप हार्डबोर्ड या कार्डबोर्ड का टुकड़ा ले सकते हैं। और इसको कुछ इस और जो डमरू होता है, डमरू की शेप में हमें बनाना होगा। और इसको थोड़ा अच्छे से गूँथ लीजिएगा। उसके बाद में ये जो इसका बीच का हिस्सा होता है उसे आप थोड़ा सा पतला रखिएगा। और उसके बाद इस तरह उंगलियों की मदद से आपको बीच में पतला करके और ऊपर नीचे थोड़ा सा चौड़ा रखना होगा इस तरह से, तो आपका डमरू शेप में बन जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये हमारा कुछ इस तरह से रेडी हो चुका है। और इसको इस तरह से रख के हम सुखा लेंगे लगभग एक से डेढ़ घंटे। और ये सूखने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह से दिखने लगेगा। और इसमें हम अब सुराख करेंगे। तो सुराख करने के लिए दोस्तों हमने यहाँ पे एक, एक सुई का इस्तेमाल किया है, पतली सुई है, उसी से हम सुराख करेंगे पहले, क्योंकि ये अभी गीला है। अगर ज़्यादा हम इसमें कुछ मोटी चीज़ डालेंगे तो ये फूट जाएगा, तो इसमें आसानी से हम कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने सुई से इस तरह से छेद कर लिया है एक। और अब इसी में हम थोड़ी सी मोटी चीज़ डाल के इस सुराख को थोड़ा और बड़ा करेंगे। तो दोस्तों अगर आपके पास ड्रिल मशीन है तो उसे आप इसे अच्छे से सुखा कर भी इस तरह से सुराख कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास यहाँ पे ड्रिल मशीन नहीं है तो हमने इस तरह से इसमें सुराख कर लिए हैं दो। तो आप देख सकते हैं। और दोस्तों आपको इसे चेक कर लेना होगा ये अच्छे से मजबूत हो जाए। यो तो उसके बाद आप इस तरह से इस्तेमाल कीजिएगा। और लगभग दोस्तों तीन से चार घंटे सुखाने के बाद ये अच्छे से मजबूत हो चुका है। और यहाँ पे हमने सैंड पेपर यानी रेगमाल से इसको अच्छे से रगड़ कर, रगड़ लिया है और इसको रगड़ कर चिकना कर लिया है। और इसकी जो बैलेंसिंग होती है वो एकदम सही हो चुकी है और इसे हमने टेस्ट कर लिया, ये अच्छे से चल रहा है ज़मीन पे। और उसके बाद दोस्तों हमने यहाँ पे एक रबड़ का इस्तेमाल किया है जो इलास्टिक होती है रबड़, ये भी आपको आसानी से घर पे मिल जाएगी। और दोस्तों आपको इतनी मोटी ये रबड़ नहीं लगानी, हमने यहाँ पे मोटी आपको दिखाई है रबड़। इससे जो छोटा साइज आता है पतला वाला, आप वो वाला लीजिएगा तो आपका सांप ज़्यादा अच्छा चलेगा। लेकिन दोस्तों ये भी सांप अच्छे से चलता है, आपने शुरू में देखा ही होगा वीडियो में। तो दोस्तों आपको ये रबड़ ज़्यादा बड़ी नहीं लगानी है, थोड़ी सी छोटी लगानी है, बस इसके ये इसके ऊपर आ जाए, हमें बस इतनी रखनी है और इतने से हमें काट देना है और उसके बाद में एक गांठ लगा देनी है। तो ये देखो दोस्तों हमने रबड़ को काट दिया है। दोस्तों यहाँ पे रबड़ में गांठ लगाने में थोड़ी सी आपको दिक्कत आएगी और दोस्तों आपको लगा लेनी है एक गांठ। अगर आप इस तरह से गांठ ना लगा पाए तो आप कोई भी धागा बांध दीजिएगा अच्छे से टाइट करके, आपकी गांठ तब भी लग जाएगी। तो ये देखिए दोस्तों हमारा कुछ इस तरह से ये डमरू तक अच्छे से तैयार हो चुका है। तो अभी हम इसको रखते हैं साइड में और अब आगे का हिस्सा बनाते हैं सांप का। जो सांप का मुंह होता है वो बनाएंगे। तो यहाँ पे हमने एक प्लास्टिक सीट का इस्तेमाल किया है, तो आपको ये भी घर पे किसी भी पुराने डब्बे से मिल जाएगी। तो हमें कुछ इस तरह से इसको मोड़ना होगा दो तरफ से और इसको थोड़ा सा आप इस तरह से नाप लीजिएगा क्योंकि ज़्यादा एक्स्ट्रा इस प्लास्टिक को हमें नहीं लेना है। बस प्लास्टिक के टुकड़े को हमें उतना लेना है जितना कि हमारा ये जो डमरू है यानी कि पहिए जो हमारे हैं वो अच्छे से चल सकें और उसमें जो रबड़ पड़ी हुई उसमें वो वो चाबी भी भर सके। तो इस तरह से हम मार्किंग कर लेंगे और ये प्लास्टिक का टुकड़ा है ये इसे हम कट कर देंगे और ये जो हमारा डमरू है वो थोड़ा सा बाहर निकल जाएगा। यानी कि दोस्तों आपको बता दें कि ये प्लास्टिक के टुकड़े जो नीचे की ओर झुके हुए हैं वो ज़मीन में नहीं टच होने चाहिए, आपका डमरू ही टच होना चाहिए, यानी जो जो आपने पहिए बनाए हैं वही टच हो। कुछ इस तरह से हम काट लेंगे और ये हम आगे से हल्का सा कुछ गोल कर देंगे और इसी तरफ हम सांप का मुंह रखेंगे अपने। ये प्लास्टिक ये कुछ ज़्यादा ही हार्ड है और इसको सेंटर से भी थोड़ा सा इस तरह से फोल्ड कर देंगे।
तो आप देख सकते हैं कुछ ये इस तरह से दिख रहा है। और अब इसके बाद हम इसमें सुराख करने वाले हैं। तो सुराख करने के लिए आप यहाँ पे सोल्डरिंग आयरन इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे आपको सिर्फ ऐसे ही दिखा दिया है, कैंची से ही इसमें होल करते हुए, लेकिन आप सोल्डरिंग आयरन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें कुछ पीछे की साइड में हमें ये देखिए आप, हमने कुछ इस तरह से होल कर लिए हैं और एक सेंटर में होल किया है दोनों साइडों में और एक सेंटर में होल। तो आपको इस तरह से बना लेना है। उसके बाद अब ये हमारा डमरू यानी कि सांप के जो नीचे लगने वाले पहिए, तो दोस्तों इसमें हम धागा लपेटेंगे और धागे को अच्छे से पहले बांध देंगे इसके अंदर। इसको थोड़ा टाइट बांधेंगे जिसमें यह धागा घूमे ना। दो तीन गांठ लगा देंगे इसमें और फिर धागे को हम लपेटना शुरू करेंगे इसमें। तो दोस्तों आपको लगभग 12 से 15 बार इसमें लपेटना है और थोड़ा सा धागा एक्स्ट्रा छोड़कर इसे हमें इस तरह से तोड़ लेना है। तोड़ने के बाद अब ये जो हमारा धागा है, जो सेंटर में हमने पॉइंट, जो सेंटर में हमने लगाया था, जो होल किया था, उसमें हम धागा डालेंगे। और जो, जो पहिए में हमारा जो धागा जो लपेटा हुआ है वो उसे हम आगे की ओर रखेंगे। तो आगे की ओर रखने के बाद ये जो हमारी रबड़ जो बच रही हम इसको माचिस की तीली से कुछ इस तरह से रोक देंगे जिससे ये निकले ना। और इसके बाद हमें जो ये लकड़ी लगाई है माचिस की तीली, तो इसके ऊपर सेलो टेप भी लगा देंगे हम। तो ये हमारा कुछ इस तरह से बनकर रेडी है। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे चाबी भरी और ये हमारा ये जो हमने बनाया हुआ ये चल रहा है। तो इसी तरह से हमारा ये स्नैक चलेगा। तो आप देख सकते हैं ये हमने चाबी भरी और इसको इस तरह से छोड़ा तो ये चलने लगा। तो दोस्तों अब सांप का जो बाकी का हिस्सा होता है वो बनाते हैं। तो हमने यहाँ पे इस तरह से दो फोल्ड कर लिए हैं। जो एक पट्टी टाइप की हमने बनाई हुई है उसको दो भागों में फोल्ड कर लिया है और इसको एक बार इधर एक बार उधर हमें फोल्ड करने हैं। जो हमारी पट्टी होगी आगे की ओर ज़्यादा चौड़ी होगी और पीछे की ओर थोड़ी सी पतली होगी, जिस तरह से सांप होता है आगे की ओर मोटा होता है, पीछे की ओर पतला होता है, उसी तरह से हमें बना लेना होगा। और इसको कुछ मोड़ के हमें इस तरह से तैयार कर लेना है। तो आप देख सकते हैं यह हमारी तिरछी तिरछी लाइनें तैयार हो चुकी हैं। और इसको फिर से इससे ऐसे करते हुए जो हमारी दो फोल्ड में थी तो वो दोनों फोल्ड को हमें थोड़ा सा अलग कर लेना होगा। और इस तरह से वी शेप में हमें इस कागज़ को बना लेना होगा। तो दोस्तों ये कागज़, ये जो नॉर्मली चार्ट पेपर होता है वो है। तो यहाँ पे ब्लैक कलर का हमने चार्ट पेपर इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये कुछ हमारा वी शेप में आ चुका है। ये देखिए फ्रेंड्स, और यहाँ पे हमने जो हमारा जो सांप का मुंह बना हुआ था उसमें भी हमने ब्लैक पेपर चिपका लिया है। और ये जो पीछे की पूंछ है और ये सिर, हम इन दोनों को आपस में इस तरह से जोड़ देंगे। तो दोस्तों हमने यहाँ पे फेविकोल का इस्तेमाल किया है इन दोनों को जोड़ने के लिए। और दोस्तों उसके बाद हम यहाँ पे सांप की आंखें बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा सांप कुछ इस तरह से रेडी है। और सांप की आंखों को बनाने के लिए हमने यहाँ पे जो रेड फाइबर स्टोन होता है वो लगाया है, यानी कि आप नॉर्मल भाषा में मोती भी कह सकते हैं, मोती या टीकी आती हैं वो है। और ये देखिए दोस्तों हमारा ये स्नैक रेंगने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो आपको दिखाते हैं, ये हमने चाबी इसमें भरी और छोड़ते ही ये आगे की ओर भागने लगता है, ये देख सकते हैं आप। और इसी तरह से आप चला सकते हैं। जैसे ही आप धागे को ऊपर खींचेंगे तो इसमें चाबी भर जाएगी और नीचे रखते ही तो वो जो है रबड़ फिर से खुलेगी तो ये सांप आगे की ओर भागेगा। तो आप देख सकते हैं जैसे ही हम धागा ऊपर खींच रहे हैं तो ये रुक जाता है और फिर छोड़ने पर ये आगे की ओर भागता है। ये देखिए फ्रेंड्स।
तो दोस्तों उम्मीद करते हैं ये छोटा सा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए। और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तब तक हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।